चल्गे दोस्तों चालू करते हैं आज की B.A.T.O. News No. 31 आज की सबसे पहली खबर आ रही है ओला एलेक्ट्रिक स्कूटर की तरब से ओला एलेक्ट्रिक स्कूटर जब से लांच हुई है तब से इनके जो यूजर्स हैं इनको काफी जादा इसूज आ रही है पहले तो इसके अंदर आग लगी फिर इसके अंदर रिवर्स वाली प्राब्लम आई और उसके बाद इसके अंदर माइलेज ड्रॉप की प्राब्लम आई और अब इसके अंदर जो इसका फ्रंट वील है वो ही तूट के अलग हो जा रहे हैं अब जो front वाला suspension उन्हें ने लगाया है वो तूट के निकल जा रहा है ये seriously काफी बड़ी बात है कि इसके अंदर अब जो physical चीज़े हैं वो भी तूट के निकल रही है इसकी वज़े से लोगों को काफी जादा injuries आ सकती है जो भी उस time पिसको drive कर रहे होंगे बाकी अभी तक Ola ने इसके उपर कोई भी official statement नहीं दिया हुआ है और पूरा का पूरा Twitter इस चीज़ सभी भर चुका है बाकी जब भी ये इसके उपर कोई भी update देंगे definitely हम आपको उसको बताने वाले हैं और दोस्तों अगली खबर आरी KTM की तरब से तो KTM RC 390 2022 variant को इन्होंने launch कर दिया है और इसकी price इन्होंने 3,14,000 रुपए रखी हुई है अगर बात करें update की जिसके अंदर updated graphics आते हैं और जो aerodynamics को गहरा है इसको भी इन्होंने change किया हुआ है मतलब improve किया हुआ है जिसकी वज बाकि अगर आप इसके looks की तरफ देखेंगे तो जो इनकी street fighter है उसकी तरह इन्होंने इसको look देने का try किया हुआ है और इसके अंदर भी दो ही color option आते है adventure की तरह जो की factory racing blue है और KTM orange है और बात करेंगर engine की इसके अंदर इन्होंने 373 cc का engine दिया हुआ है तो आपको नई व अबर आई triumph की तरफ से तो triumph की जो सबसे most popular bike है इंडिया के अंदर tiger इसका next version मतलब 1200 का 2022 variant इन्होंने launch कर दिया है और इसकी जो price इन्होंने रखी है वो 19,19,000 रुपे रखी हुई है और जो top अला variant है इसकी price 21,69,000 तक जाती है इसके अंदर इन्होंने इस बार 4 variant लांच किया ह जो की rally explorer और GT explorer है और इन दोनों के अंदर इन्होंने pro variant भी दिया हुआ है जो GT variant है इसको इन्होंने road के लिए बनाया हुआ है मतलब city purpose के लिए इन्होंने इसको बनाया हुआ है और जो rally variant है इसको इन्होंने true off-roading capabilities दी हुई है अगर हम बात करें features की इसके अंदर जो features है वो बाकि उसके लावा जो features है वो सारी की सारी bikes में similar ही है और इसी के सास्थ यह अपने previous variant से 25 kg lighter भी है और कुछ time के लिए true off ने इसको discontinue कर दिया था इंडिया में लेकिन अब इस नए launch के साथ इंडिया में फिर से continue हो गई है तो let's see यह नई वाली tiger इंडिया के अंदर क्या धम variant launch कर दिया है मतलब 2022 variant launch कर दिया है और इसकी प्राइज इन्होंने 72,990 रुपीज रखी हुई है अगर बात करें updates की इसके अंदर इस बार full digital meter आता है Bluetooth connectivity के साथ इसी के साथ साथ इसके अंदर SMS और call alert भी इन्होंने दिया हुआ है और कुछ और feature भी इन्होंने दिये हैं जैस इसके अंदर इन्होंने दिया हुआ है अगर बात करें engine की इसके अंदर इन्होंने 97cc का engine use किया है जो की 7.9 HP generate करके देने वाला है और 8.5 Nm का peak torque भी engine generate करके देने वाला है तो आपको नई वाली Splendor Plus कैसी लग रही है या आप नीचे comment करके बता सकते हैं और दोस्तों अगली ख़बर आ रही है महंदरा की तरब से तो महंदरा की जो नई वाली Scorpio है इसको इन्होंने reveal कर दिया है जिसका नाम इन्होंने Scorpio Yen रखा हुआ है इसी के साथ साथ जो existing Scorpio है मतलब जो Scorpio पहले से market में मौझूद है महंदरा इसको भी sell करने वाला है बस इसका नाम अब change हो जा जाएगी और जो नई वाली Scorpio Yen है इसको महंदरा इंडिया के अंदर 27 जून को launch करने वाला है जिसके बाद इसके बारे में सारी चीज़ें पता चल जाएगी लेकिन reveal के अंदर जो इसका exterior part है वो visible है जहाँ पे आप देख सकते हैं कि ground clearance जो है इसको इन्होंने बढ़ाया यह सारी चीज़ें आप अपनी स्क्रीन के उपर देख सकते हैं बाकी जो भी चीज़ें बची हैं वो 27 जून को जब यह launch होगी तब हमें सारी चीज़ें पता चल जाएगी और हम भी आपको सारी चीज़ें बताने वाले हैं उसके लिए बस आप चैनल को सस्क्राइब करके और इसके अंदर इस बार वोक्सवेगन साया दो इंजन ओप्सन दे सकता है जो कि 1 लीटर और 1.5 लीटर TSI पिट्रोल इंजन होने वाले हैं और यह एक सी सेगमेंट की सेडान है जो कि इनका MQB प्लेटफॉर्म है उसके उपर ही बेश्ड होने वाली है और इसके उपर ही इसकोडा की सलेविया है वो भी बेश्ड है तो स्वेम इसी प्लेटफॉर्म की उपर यह वोक्सवेगन की विर्तुस भी होने वाली है बाकी टेक्निकल जीज के मामले में आप इसको इसकोडा सलेविया की कजिन भी बोल सकते हैं तो यह नो तारीक को लांच होगी उसके बा गया है और इसी के साथ साथ इसके अंदर दो फीचर भी इन्होंने कटाफ किये हैं इसके अंदर अभी तक 10 इंच की इन्फोटेंडमेंट स्क्रीन आ रही थी जिसको इन्होंने घटा कर दिया है और इसके अंदर जो वारलेस चार्जिंग आ रही थी इसको इन्होंने डिसक पर होने वाली है जो कि मेरे हिसाब से सही चीज नहीं है जिस चीज को लोगों ने देख के इसको प्रिबुक किया था कम से कम जिनों ने पहले बुक किया है उनको तिये चीजे मिलने ही चाहिए थी अगर आपने इस कोड़ा सलेविया को बुक किया हुआ है तो आपको क्या लाइक कर दीजे साथ में इस वीडियो का अपने दोस्तों के साथ सेर कर दीजे और लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू फिर मिलते हैं आप से एक नई वीडियो में